नमस्कार। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, इसमें अपनी जो van daroga की मुख्य परीक्षा मेन का जो पेपर है, सिलेबस आप लोगों का बेसिक आइडिया है कि इन्होंने 26 टॉपिक्स जो हैं उन्हें दिया गया है। इनमें एक तो आपका एग्रीकल्चर वाला वो तो बहुत ज़्यादा ही हो जाता है, जो रिमेनिंग 25 है जो अपने फॉरेस्ट और एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, उनको हम लोग एक एक ना करके एक जो ग्रुप है सब्जेक्ट वाइज उस हिसाब से पढ़ेंगे। होता ये इसलिए भी है कि जो आपके सिलेबस बनाने वाले होते हैं, मेजोरिटी लगभग 98% आप ऑफिसर लेवल पे मानिए जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में डी एफ और उससे हायर पोस्ट पे है, ये सभी नॉन Forestry बैकग्राउंड से हैं, एकेडमिक उनका नहीं होता है। ट्रेनिंग के टाइम पे जो भी काम चलाऊ पढ़ा, क्योंकि जॉब से एक बार एंट्री होने के बाद निकाल तो सकते नहीं है, तो जो भी पढ़ा उससे जो समझ डेवलप हुई उसके हिसाब से ये कुछ टॉपिक लिस्ट कर देते हैं। और ऐसा यूपी में ही नहीं है, अक्सर ये स्टेट लेवल पे ऐसे सिलेबस में डिस्क्रिपेंसी होती है। तो इस टाइप से छोटी-छोटी चीज़ों को पढ़ाना हमारे लिए भी पॉसिबल नहीं है, आपको भी वो चीज़ें नहीं रहेंगी। तो बेहतर है इन्हें जो सब्जेक्ट है जैसे ग्रुप कर लो। एक सब्जेक्ट आता है फॉरेस्ट लेजिस्लेशन, या कुछ जगह आपको ये लिखा मिलेगा फॉरेस्ट एक्ट्स एंड पॉलिसीज, वन अधिनियम और नीतियाँ, इस नाम से एक सब्जेक्ट मिल सकता है, या फॉरेस्ट लेजिस्लेशन वन कानून, इस नाम से कुछ सब्जेक्ट के नाम मिल जाएंगे आपको किताबों में। और ये जो इनके पांच सब्जेक्ट हैं या जो इसमें दिए गए हैं अपने सिलेबस में 1, 2, 4, 8 और 23, ये सारी चीज़ें अपनी इसी एक्ट के अंडर आ जाती हैं। सो, जैसे यहाँ पर आज का अपना डिस्कशन का रहेगा टॉपिक फॉरेस्ट ये पॉलिसीज का। आगे हम लोग जब अगली क्लास पढ़ेंगे उसमें आएंगे अपने फॉरेस्ट एक्ट। तो जो एक्ट है उसमें ये फॉरेस्ट गवर्नेंस वाला जो है गवर्नमेंट लॉज और ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन लॉज, ये न, इसमें फॉरेस्ट प्रोटेक्शन, ये सारी चीज़ें जो है कंजर्वेशन एक्ट इंडिया, ये सारी जो आती हैं वो ये कुल मिला के ये है कि एक ही चीज़ है, उसके जैसे बहुत सारे नाम होते हैं ना, वैसे इन्हें बांट रखे हैं। तो पहले हम लोग पढ़ेंगे फॉरेस्ट पॉलिसी जो कि आज का डिस्कशन का इशू रहेगा। फिर पढ़ेंगे हम लोग फॉरेस्ट लॉ या एक्ट यानी कि अधिनियम। आज पढ़ेंगे नीतियों को, फिर पढ़ेंगे अधिनियम को। आपके जो सिलेबस है उसमें हमें कौन-कौन से देखने हैं, एक तो फॉरेस्ट की पॉलिसी यानी कि नीतियाँ, फॉरेस्ट के एक्ट, इसके अलावा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट और बकाया के 3-4 और एक्ट है जिन्हें थोड़ा-थोड़ा देखना होता है, उतने में आपका काम हो जाएगा। अब मैं आपसे बोलूँगा फॉरेस्ट पॉलिसी, फॉरेस्ट लॉ, तो कई बार आपको दिक्कत हो सकती है कि आखिर ये लॉ जो एक आप बोल रहे हैं पॉलिसी, आखिर पॉलिसी और एक्ट में डिफरेंस क्या होता है। जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया पॉलिसी, इसको हिंदी में बोलते हैं नीति, और जो एक्ट है फॉरेस्ट एक्ट, इसको क्या बोलते हैं? अधिनियम। इनमें अंतर क्या हो जाता है? देखो, नीति का मतलब है हम कोई नीति बनाते हैं कि हमें जंगल को यहाँ लेके चलना है। आज हम इतना पढ़ते हैं, हमने जैसे अक्सर हम लोग पढ़ाई में वो चार्ट नहीं बना लेते हैं, किसी दिन किसी ने स्पीच दे मारी बड़ी, हम लोग इतने इंस्पायर हो गए, सुबह बैठेंगे और पूरे महीने भर का खाका बना दिया कि इस दिन ये पढ़ेंगे, सुबह आठ बजे जगेंगे, फिर दो घंटे पढ़ेंगे, नाश्ता करेंगे, ये करेंगे, पूरे दिन का टाइट शेड्यूल बन जाता है। उस दिन बहुत टाइट हो जाते हैं तो पूरा शेड्यूल टाइट रहता है। दो तीन दिन शेड्यूल फॉलो होता है, इसके बाद शेड्यूल कुन्ने में टिका रहता है। तो ये जो नीति है इसका मतलब क्या है कि हम जंगल को कहाँ ले जाना चाहते हैं, वो हमारी रणनीति है, उस टाइप की स्ट्रेटजी कि हम वहाँ पहुँचना चाहते हैं और उसको कैसे पहुँचाया जाए उस लेवल पे, उसके लिए हमें जो डिफरेंट एरिया हैं, बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं, उन पे काम करना होता है, किस पे कितना काम किया जाए कि हम वहाँ पहुँच जाएँ। जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी है कि हमें फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाना है, मान लीजिए इन्होंने ट्वेंटी थर्टी सेट कर दी, तो 2030 तक फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने के लिए आपको किस किस एरिया में क्या करना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें हम नीतियों के अंदर पढ़ते हैं। अगर इसमें जो स्ट्रेटजी है, मान लो ये बोला गया है कि व्हीकल जो वाहन है उनके प्रोडक्शन के लिए हम इतने परसेंट टैक्स की छूट देंगे, अगर इन्होंने नहीं दी तो इसका मतलब ये नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को आप जेल में डाल दोगे। यानी कि नीतियाँ एक रणनीति है जहाँ आपको पहुँचना है, और अगर इनका वायोलेशन कर दिया जाए, अगर इन्हें ना फॉलो किया जाए तो आपको कोई पनिशेबल ऑफेंस नहीं है, सज़ा नहीं दी जाएगी। जबकि जो कानून है एक्ट, इसमें क्या होता है, ये बिल्कुल पूरे सेक्शन वाइज, यहाँ आर्टिकल यूज शब्द नहीं करते हैं, अनुच्छेद आर्टिकल जो कि संविधान में है, ये इस टाइप के जो छोटे-छोटे एक्ट आते हैं इनमें जो वो नंबरिंग होती है उसे हम सेक्शन शब्द यूज करते हैं। तो जो सेक्शंस हैं इनमें क्या होगा, इसमें लिखा होगा जैसे पनिशमेंट वाले होंगे फॉरेस्ट में कि कोई ये जंगल से जानवर को नहीं मारेगा, अगर कोई मार देता है तो उसको ये काम किया जाएगा, उसको ये सज़ा दी जाएगी, उसको वो सज़ा दी जाएगी। तो इसमें क्या है, अधिनियम में कुछ प्रकार के वर्णन होंगे, अगर आप उन्हें फॉलो नहीं करते हैं तो आपको सज़ा दी जाएगी। ये नॉन पनिशेबल है, ये पनिशेबल है, इसमें सज़ा का प्रावधान होती है, ये प्रॉपर तरीके से चलते हैं। ठीक है, तो एक्ट और पॉलिसीज के बीच के जो डिफरेंस है वो समझ में आ गया। दूसरा एक क्वेश्चन और आता है कि ये जो फॉरेस्ट के एक्ट हैं वो क्या है, विशेष लॉ है। तो मैं अभी हाल फिलहाल में बता देता हूँ कि स्पेशल लॉ है, एक स्पेशल फील्ड को ही टैकल करते हैं, स्पेशल लॉ माना जाता है ना।
अब अपना आज का जो मुद्दा है फॉरेस्ट पॉलिसी का, उससे डिस्कस करते हैं। पहले मैं एक बेसिक खाका समझा देता हूँ आपको कि कौन कौन सी पॉलिसी अपनी पढ़नी होगी। तो मैं लिख देता हूँ आपकी फॉरेस्ट पॉलिसी। देखो, अपने पास तीन पॉलिसी आई हैं नेशनल लेवल पे। पहली पॉलिसी आई है 1894 की, दूसरी पॉलिसी आई है 1952, देश आज़ाद हुआ, आज़ाद होते ही हमने पॉलिसी बनाई। और तीसरी पॉलिसी आई है 1988 की। अभी रिसेंटली पॉलिसी का ड्राफ्ट आया था, लेकिन लोगों ने इतना नेगेटिव फीडबैक दिया कि गवर्नमेंट ने ड्राफ्ट वापस ले लिया। तो अभी तक हम लोग ये 1988 की पॉलिसी को फॉलो कर रहे हैं। तो ऐसे अभी तक अपने पास तीन पॉलिसी है, ये दो देश की आज़ादी के बाद और ये इससे पहले। ठीक है, आपको इन तीनों पॉलिसी को पढ़ना है, इनका आपस में कंपैरिजन समझना है। इसके अलावा आपको यहाँ यूपी की जो स्टेट पॉलिसी है, स्टेट फॉरेस्ट पॉलिसी, हर स्टेट की अपनी पॉलिसी होती है, उसको भी पढ़ना है। हालांकि इनका पढ़ने का जो दायरा है वो थोड़ा लिमिट में होगा, एक लेवल से ज़्यादा नहीं तो पॉलिसी ही पच्चीस पच्चीस तीस तीस पेज की होती है, तो इसी में डूब मर जाएंगे। तो एक लेवल तक ही अपन को इन्हें पढ़ना है, एक लेवल से ज़्यादा डिटेल में नहीं जाने की ज़रूरत है। अब सबसे पहली पॉलिसी पे चलते हैं, 1894 की पे। ये पॉलिसी आई कैसे? एक अपना इशू यही आता है कि ये पॉलिसी, फॉरेस्ट पॉलिसी बनाने का काम कैसे होता है। ब्रिटिश आए, कॉलोनियल रूल जब स्टार्ट हो जाते हैं, पहले करती है कंपनी का रूल। कंपनी क्या करती है, मैं यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी हैं साथ में समझाता हूँ उन्हें भी। जैसे स्टार्टिंग में ब्रिटिश आए तो उस टाइम पे जब ब्रिटिश की एंट्री होती है उस टाइम पे आप ये मानिए कि देश के लगभग अस्सी, पचासी, अस्सी से पचासी प्रतिशत हिस्से पे जंगल हुआ करते थे। ब्रिटिश आए, इन्होंने क्या किया कि उस एरिया के जंगलों को साफ करो और उन पर खेती-बाड़ी करवाना स्टार्ट कर दो। इससे क्या होगा, जितना ज़्यादा एरिया में खेती-बाड़ी होगी उतना लगान मिलेगा, लगान मिलेगा तो इनकी आमदनी होगी। इस प्रकार से डिफॉरेस्टेशन सबसे ज़्यादा एग्रीकल्चर के द्वारा किया गया पहले। हालांकि आज भी एग्रीकल्चर एक मेन फैक्टर है अभी भी, लेकिन स्टार्टिंग में ब्रिटिश ने सबसे ज़्यादा डिफॉरेस्ट किया। छोटा नागपुर प्लेट्यू, झारखंड, आधे फॉरेस्ट इनने गायब कर डाले। तो आप स्टार्टिंग से पूरा डिफॉरेस्टेशन का चलता रहा। परिणाम इसका ये हुआ कि एक टाइम के बाद कभी नॉर्थ में एमपी में अकाल पड़ गए। स्टार्टिंग में ये चीज़ें चलती रही, कोई दिक्कत नहीं, बड़े खुश रहे ब्रिटिश कि भाई कुछ नहीं, जंगल क्या है, इकोसिस्टम क्या है। इसके पीछे एक रीज़न ये बोल सकते हैं कि जो रिलीजन है वो कुछ फैक्टर रोल प्ले कर सकता है। जैसे जो क्रिश्चियनिटी है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो रिलीजन है उसका कहीं ना कहीं इम्पैक्ट रहता ही है। क्रिश्चियनिटी में या जो अब्राहमिक रिलीजन है उसमें इस टाइप के कॉन्सेप्ट है कि गॉड ने जो कुछ भी बनाया है वो मैन है, ह्यूमन बीइंग, और जो कुछ भी सराउंडिंग में है वो उसके एक्सप्लॉयटेशन के, उसके उपभोग के लिए है। यानी कि आप कुछ भी काट पेड़ दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो आपके लिए ही बनाई गई है। तो वहाँ नेचर, नेचर वाले कंजर्वेशन, जो नेचर के साथ कोऑर्डिनेट करके रहना, इनके लिए कोई ज़्यादा स्पेस है नहीं वहाँ। तो यहाँ वही चीज़ें शुरू होती है, जंगल को काटो, जो वाइल्ड लाइफ है उसकी हंटिंग करो, इस टाइप से ये चीज़ें चलती रही। होता यह है कि स्टार्टिंग में तो चीज़ें धीरे धीरे चीज़ें गड़बड़ाती रहीं, लेकिन तब भी वो ये है कि छोटी मोटी तबीयत ख़राब होती तब भी आप ठीक रहते हो। धीरे धीरे एक बीमारी जब एक लेवल से ज़्यादा आ जाती है तब शरीर रिस्पॉन्स करने लगता है, बॉडी। वैसे यहाँ पर हुआ 1860 के बाद लगभग ऐसा शुरू हो जाता है कि हर दो चार साल में देश के किसी ना किसी हिस्से में अकाल पड़ जाता है। कहीं पाँच लाख मरते हैं, कहीं दस लाख मरते हैं, कहीं बीस लाख मरते हैं। कभी राजस्थान में होता है, वहाँ दिमाग ख़राब करें तब एमपी में पड़ गया, महाराष्ट्र में पड़ गया, साउथ में पड़ गया, साउथ से निपटे तब तक फिर महाराष्ट्र में पड़ गया या फिर यूपी में पड़ गया। तो हर दो चार साल में किसी ना किसी एरिया में अकाल पड़ने लगे और लाखों में लोग मर रहे हैं। ब्रिटिश को समझ में नहीं आया कि आखिर भाई करें तो करें क्या, अभी तक तो बड़ा मस्त सिस्टम चल रहा था। एक और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक तो कंपनी का रूल था, इसके बाद ये क्वीन के अंडर आ गए, महारानी के अंदर आ गए। तो इन्हें और समझ में नहीं आ रहा है कि हमने तो कुछ गड़बड़ नहीं कर दी। तो ये जो कांड जो रायता फैल रहा था, और इस टाइम पे कांग्रेस वगैरह अदर चीज़ें भी आ गई थी, लोग रेज करने लगे अपना गुस्सा। तो इनने क्या किया, एक जर्मन, ये जो Forestry की शुरुआत होती है वो जर्मनी से ही है मेनली, स्टार्टिंग के जितने भी हैं सब के सब जर्मनी के हैं। तो इन्होंने जर्मन से थे वोल्कर, कौन थे? डॉक्टर वोल्कर, ये नाम रख लो ये इसका। एक बात और देखो, आप में से हो सकता है कुछ लोग जिन्हें इंग्लिश की दिक्कत हो सकती है, तो जैसे मैं बोलता जा रहा हूँ तो जो मेन मेन पॉइंट है वो अपनी एक नोटबुक बना लीजिए और उसमें जो मेन मेन पॉइंट है, अब कोई स्टोरी बताई वो तो उसका पर्पज़ होता है कि समझने के लिए एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो आपकी, और अगर क्वेश्चन इधर उधर जाए तब भी आप हैंडल कर लो, लेकिन मेन पॉइंट जो है उन्हें आप आराम से हिंदी में अपनी भाषा में लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, फ्लो चार्ट में लिख लो, कैसे भी लिख लो, आपको ही पढ़ना है तो रिवीजन क्विक हो जाता है, तो आप लिख सकते हो, क्योंकि नोट्स भी लगभग पंद्रह के आसपास भेजे जाएंगे तो चार दिन उधर लग ही जाते हैं। तो ये क्या करते हैं डॉक्टर वोल्कर, नाम याद रख लो इनका, इनसे बोलते हैं भाई साहब देख लो हमारी समस्या क्या है। वोल्कर को ब्रिटिश गवर्नमेंट कब बुलाती है? 1890 में। ध्यान रखो, 1890 में वोल्कर को अपॉइंट किया जाता है। कौन करता है? कॉलोनियल, कॉलोनियल गवर्नमेंट। इनसे बोला जाता है भाई साहब देख लो हमें समझ में नहीं आ रहा है ये रायता क्या फैल रखा है हमारे यहाँ। ये दो साल काम करते हैं। 92 में, कब? बयानवे में, सॉरी यहाँ तिरानवे में, बयानवे के एंड में और तिरानवे की स्टार्टिंग में, तो यहाँ 93 है। आपको ये डेट याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको याद रखना है उन 1890 जब वोल्कर को अपॉइंट किया गया। इन्होंने क्या किया, दो तीन साल काम करते हैं और अपनी एक रिपोर्ट देते हैं। रिपोर्ट का नाम रहता है रिफॉर्म इन इंडियन एग्रीकल्चर, भारतीय कृषि व्यवस्था जो है उसमें सुधार, इस नाम से एक अपनी रिपोर्ट सबमिट की जाती है। उसका एक चैप्टर रहता है आठवें नंबर का, वो पूरा का पूरा डेडिकेटेड होता है फॉरेस्ट के ऊपर। उसमें ये फॉरेस्ट से सुधारों के लिए देखो, स्टार्टिंग में जो वन है, वन विभाग है, ये सेंट्रल लेवल पे मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर यानी कि कृषि विभाग की एक शाखा हुआ करती थी। ये जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है ये सेपरेट नहीं था, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की एक डिपार्ट, उसकी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का एक डिपार्टमेंट यानी कि एग्रीकल्चर मंत्रालय जो केंद्र लेवल पे उसकी एक शाखा हुआ करती थी, और ऐसा ही राज्य स्तर पे भी था। तो यहाँ एग्रीकल्चर की समस्या के लिए इन्हें अपॉइंट किया गया था, और इनने क्योंकि एग्रीकल्चर के अंडर ही ये आता है तो उन्होंने उसी में एक चैप्टर दे दिया। आपसे पूछा जाता है कौन? वोल्कर। कब इन्हें अपॉइंट किया गया? 1890। इनने जो रिपोर्ट दी उसका नाम क्या है? रिफॉर्म ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर। और ये जो रिपोर्ट दी इसके आधार पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी लेके आए, इसे बोला जाता है फॉरेस्ट पॉलिसी। कब की आई है? 1894, ये याद रख लो। वन नीति अठारह सौ चौरानवे की वन नीति, ठीक है। इस पॉलिसी को पहले देखो, मेरी भी एक लेवल है। स्टार्टिंग में हम लोगों ने जो बुक्स पढ़ते हैं उनमें ये पढ़ा जाता था कि जैसे हम मैंने आपको बताया तीन पॉलिसी आई, एक 1894 की है, दूसरी आज़ादी के बाद की 52 और अठासी, उन्नीस सौ अट्ठासी। तो पहले मैं ऐसे सब पढ़ने में आया था कि इसको तो हम केवल फॉरेस्ट पॉलिसी बोलते हैं और जो बावन वाली है वो फर्स्ट नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है। लेकिन असलियत ये है कि ऐसा नहीं है।
तीनों ही पॉलिसियों को हम नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी बोलते हैं। ये 52 और 1988, ये तीनों की तीनों पॉलिसी ही नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है। ठीक है, तो ये फर्स्ट नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी या फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी है, ये सेकंड फॉरेस्ट पॉलिसी या सेकंड नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है, ये थर्ड फॉरेस्ट पॉलिसी या थर्ड नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है। तो नेशनल टर्म तीनों के आगे ही लिखा है। ठीक है, इस टाइप से आपको पहली पॉलिसी कैसे आई वो बात समझ में आ गई। अब मैंने आपको इस इतिहास जब बता दिया इसका, सामान्य तौर पे हमें कभी भी कोई भी पॉलिसी पढ़नी होती है तो उसमें तीन चीज़ें ध्यान रखनी होती है। पहला, वो पॉलिसी क्यों आई, ज़रूरत क्या है। इस पॉलिसी की ज़रूरत मैंने एक मोटा माटी आपको समझा दिया, उतने से आपका काम हो जाएगा, आपको हर चीज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, ये पॉलिसी जो आई, डॉक्यूमेंट आया, इसमें क्या बोला गया है, उसके सेलेंट फीचर। तीसरा, इस पॉलिसी में क्या कमियां थीं जिसकी वजह से हमें फिर अगली पॉलिसी के ले आने की ज़रूरत पड़ी। तो ये तीन ऐसे एरिया रहते हैं जिन्हें डिस्कस करना होता है। पहला जो अपना इशू था ज़रूरत, उसे अपन पढ़ चुके हैं। एग्रीकल्चर की समस्याएं थी तो वोल्कर को बुलाया, वोल्कर ने नाइनटी नब्बे में बुलाया, 1890 में, और चौरानवे में पहली फॉरेस्ट पॉलिसी आई। वोल्कर ने उस रिपोर्ट में क्या बोला था उसे समझ लेते हैं। वोल्कर ने बोला कि देखो भाई साहब, आप लोग कर क्या रहे हो, ये जो पहाड़ है, पहाड़ी एरिया है, ठीक है। पहले क्या होता था कि मान लीजिए, इसे आप इस हिसाब से भी लिखो देखोगे कि कैसे समुद्र का जो पानी का लेवल राइज हो रहा है, ओशियन सी लेवल राइज, वहाँ पर भी ये चीज़ आपको काम आएगी। तसल्लुफ़ से पढ़िए आप। बोला कि क्या होता है कि ये जो जंगल के एरिया है, मान लीजिए पहले बरसात आई और बारिश ने यहाँ पर हज़ार लीटर पानी बरसा दिया। कितना? हज़ार लीटर। ये पूरे जंगल थे, जंगल है तो पेड़ जो है मिनरल्स उनको साइकिलिंग कर रहे हैं, पत्तियाँ झड़ा रहे हैं, बहुत सारे पोषक तत्व यहाँ पर फैले पड़े हैं। एक टाइप से पोषक तत्व की भरमार है यहाँ की मिट्टी में। पेड़ों ने यहाँ पर, पानी ने यहाँ पर बादलों के टाइम पे, मानसून के टाइम पे चार पाँच महीने का हुआ, उस टाइम पे खूब बारिश करी। ये जो जंगल के पेड़ हैं ये करते क्या थे कि जो भी पानी मिला हज़ार लीटर, ये क्या करेंगे, पानी देखो पहले बरसा तो पेड़ की टहनियाँ ऊपर रोक लेंगी, फिर वो धीरे धीरे फिल्टर होकर ज़मीन पर गिरेगा, नीचे दुनिया भर का कचरा है तो उससे उसे दौड़ने नहीं देगा पानी, तेज़ी से पानी भागकर नदी में पहुंच जाए उसे नहीं होने दे। जो तेज़ी से दौड़ता है पानी उसे बोलते हैं रन ऑफ।
ये एक जो टर्मिनोलॉजी है ये एक्चुअली सिल्वीकल्चर में हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन आपके में क्या है कि इन्होंने सिल्वीकल्चर दिया नहीं है, तो इसे रिव्यू करके देखें क्योंकि ऐसी बहुत सारी टर्मिनोलॉजी। जो पानी अपने ज़मीन पे दौड़ते हुए देखा होगा बरसात के टाइम पर नहीं बहने लगता है, उसे बोला जाता है रन ऑफ। तो इन्होंने बोला कि ये क्या होता था कि जो भी पानी गिरा हज़ार लीटर, जंगल क्या करते थे, पेड़ उन्हें रन ऑफ तेज़ी से पानी को बहने नहीं देते थे, पानी को थाम लेते थे, जिससे बहुत सारा पानी वहीं ज़मीन में चला जाता था। फिर इनकी जड़ें उसे शोषित करती थी, फिर एटमॉस्फेयर में छोड़ देती थी। ऊपर छोड़ा, फिर पानी ऊपर है, शाम को चार पाँच बजे तक फिर ठंडा हुआ, बादल बने, फिर बरसात हुई। तो इस प्रकार से क्या होता था कि हज़ार लीटर में से अगर पूरे चार महीने में इस जंगल को हज़ार लीटर पानी मिला तो ये नदियों के थ्रू मुश्किल से 200 के आसपास लीटर पानी जाने देगा। बकाया के 800 लीटर पानी को ये यहीं पकड़ के रखेगा, ये साइकिल में घूमता रहेगा। इसका रिजल्ट ये होगा कि साइकिल से पानी धीरे धीरे फिल्टर होता रहेगा। तो यहाँ पर नदियाँ जो है वो सदा बाहर रहती थी। बारिश के टाइम पे ना तो क्योंकि साइकिल बन गई तो ना तो इस एरिया में बहुत तेज़ बाढ़ आती थी और ना ही गर्मियों के टाइम पे ये नदियाँ सूखती थी, क्योंकि यहाँ पर वो साइकिल है, धीरे धीरे पानी फिल्टर होता जा रहा है और धीरे धीरे निकल रहा है। इस टाइप से क्या होता था कि नीचे के एरिया में जहाँ पर पहले खेती अच्छी से होती थी उन्हें साल भर पानी की समस्या का कोई दिक्कत नहीं थी। अब तुमने यह ऊपर की साफ कर दी, ये पूरा जो स्टोरेज बन रखा था हवा वाला ये बर्बाद हो गया। जंगल साफ कर दिए, जैसी पानी बरसा पूरा का पूरा पानी एक साथ नदी नालों में आ गया और पूरा निकल गया। परिणाम हुआ यहाँ पर ज़्यादा बाढ़ आ गई, ऊपर की जो मिट्टी थी टॉप सॉइल उसे बह के ले गई, तो इससे उनकी मिट्टी की उर्वरक क्षमता गिर गई। दूसरा, गर्मियों में पानी नहीं रहा तो सूखे की समस्या हो गई। तो आप एक काम करो कि ये अब हर जगह के जंगलों को काटने का काम मत करो, जहाँ ज़रूरी है वहीं काटो, नहीं है तो मत काटो। इस टाइप से ये बोल गए। उसके आधार पर ब्रिटिश ने अपनी पॉलिसी लेके आए। अब देखो ब्रिटिश को एक नीति बनानी है। नीति क्यों बनानी है? क्योंकि एग्रीकल्चर की दिक्कत है। तो नीति ये इस हिसाब से बनाएंगे कि इनके इंटरेस्ट जो हैं वो भी बचे रहें और थोड़ी बहुत वो आप इतना कर रखा था थोड़ा बहुत कुछ हो जाए। बहुत यहाँ पर कोई इकोसिस्टम देश को बचाना ये झंझट नहीं है उनका, ये पर्पज ही नहीं उनका। तो इसका बैकग्राउंड क्या है, वॉल्कर की रिपोर्ट, ये पॉलिसी ले आए तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव, मुख्य उद्देश्य क्या था? मुख्य उद्देश्य था कि आज जो देश है उसमें आदमी की जनरल भलाई हो, सामान्य भलाई, जनरल वेलबींग ऑफ कंट्री।
यहाँ पर फिर वही चीज़ इनकी चले, क्लाइमेट और फिजिकल जो कंडीशन है कंडीशन कंट्री का, उसकी संरक्षण करना। ये इन्होंने एक टाइप से ये एक बेसिक है जो इन्होंने बोला कि इस उद्देश्य से हम ये नीति लेके आ रहे हैं। ये लाइन क्यों पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि हम लोगों को ये लगता है कि क्लाइमेटिक और फिजिकल कंडीशन की संरक्षण करने वाली जो बातें हैं ये तो शायद अगले पिछले 20-30 साल में ही हुए होंगे, ये तो 100-150 साल की बात चल रही है, मीन्स लगभग 130 साल। तो 130 साल पहले थोड़ी लोग इतने पागल होंगे कि ये सारी चीज़ों पर बात करें। नहीं भाई, पहले भी ये चीज़ें थीं, तो वो क्लाइमेट और फिजिकल कंडीशन पे बात उस टाइप पे कर रहे थे। बोल रहे थे कि इनको सुरक्षित करना है और इसके साथ हमारी भी ज़रूरत है जो है वो तो कम से कम मिलती रहे लोगों की और हमारी, उन्हें भी मिले और ये संरक्षण भी हो। अब इनने नीति बनाई होगी तो क्या होगा, एक 15-20 पेज का ड्राफ्ट बनाया। उस ड्राफ्ट में क्या करेंगे, सबसे पहला इनका काम होता है कि जो जंगल है उसको कुछ हिस्सों में बांट दो। इस प्रकार से इन्होंने अपने जंगलों को 4 हिस्सों में बांट दिया। पहला जो हिस्सा है, इनने बोला ये जो पहाड़ वाले हैं जहाँ पर ये रन ऑफ की इशू है जिससे नीचे फ्लडिंग बाढ़ आ रही है या सूखा पड़ रहा है, तो पहले ऐसे एरिया को आप डिटेक्ट करो, पहचान करो और उनके गोला बना के उन्हें कर दो प्रोटेक्ट। उनको इन्होंने नाम दिया क्या है, प्रिजर्वेशन। इसे बोल देते हैं हम लोग प्रिजर्वेशन फॉरेस्ट। क्या टर्म यूज करेंगे, प्रिजर्वेशन, यानी कि संरक्षण वन, प्रिजर्वेशन फॉरेस्ट। किसके प्रिजर्वेशन की, जो अपने क्लाइमेट और फिजिकल जो एनवायरनमेंट है उसके संरक्षण ये कर सके। अब बोला देखो जो तुमने बोला था वो प्रिजर्वेशन कर दिया, अब हमारा काम हो गया। तो अब दूसरा वो एरिया रखो जिसका काम है कॉमर्शियल पर्पज। हम इससे कॉमर्शियल स्केल पे टिम्बर का प्रोडक्शन करेंगे। अब मैं एक्चुअली ज़्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जा रहा हूँ कि क्लास लंबी हो जाएगी और उतने में आपको ज़्यादा कोई कॉस्ट बेनिफिट है नहीं। यहाँ पर ब्रिटिश का बेसिक सेंस यही था कि जो उनकी इंडस्ट्री है उनके लिए टिम्बर मिले, जैसे कि रेलवे स्लीपर है, पेंसिल पेन, ये पूरे जो ब्रिटिश ने अपने यहाँ इंडस्ट्री है, एक तो उनको सप्लाई करना है, दूसरा उनके खुद के जो शिप बिल्डिंग है ब्रिटेन में जो फैक्ट्रियाँ हैं उनको सप्लाई करना है। तो ये इस टाइप से चाहते थे कि जैसे खेती खेतीबाड़ी आप फसल की करते हो वैसी पेड़ों की खेतीबाड़ी। इनका बेसिक पर्पज था। एक एरिया जो संरक्षण के नाम पर बोला वो दे दिया हमने, बकाया का जो एरिया बचा उसमें ऐसे एरिया जहाँ से अच्छी क्वालिटी का टिम्बर होता था तो उन्हें फिर से गोला लगा लिया और ये बोल दिया ये कॉमर्शियल प्रोडक्शन के लिए है जहाँ से वैल्यूएबल टिम्बर मिलेगा।
अब फिर थोड़ा बचा जो एरिया है उसमें बोलेंगे कुछ जो है घटिया फॉरेस्ट बचा रह जाएगा, उसे बोल देंगे माइनर फॉरेस्ट। बोलेंगे यहाँ से जो है जैसे कोई गादा खरीद रहा है, जलाऊ लकड़ी ले रहा है, ये माइनर जो चीज़ें निकलती हैं उनकी, टिम्बर नहीं, माइनर चीज़ें, तो उनके लिए है माइनर फॉरेस्ट। और कुछ खाली जगह होती है उसे बोलते हैं पास्चर लैंड, जो घास के मैदान है उन्हें बोला जाता है पास्चर लैंड। इस टाइप से भारत के जो वन हैं इन्हें इन्होंने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। आपको इन चारों के नाम याद रखने जरूरी है। ये पहली पॉलिसी है जिसमें देश के जंगलों को यानी कि वनों को चार हिस्सों में बांटा। पहला है प्रिजर्वेशन, यहाँ पर नाम याद रखो प्रिजर्वेशन। दूसरा है कॉमर्शियल, तीसरा है माइनर और चौथा है पास्चर लोड। भूल ना जाओ इसलिए मैं बोल देता हूँ पीसीएमपी, ठीक है ना। प्रिजर्वेशन, यहाँ प्रिजर्वेशन है, प्रिजर्वेटिव इस टाइप का प्रिजर्वेशन मतलब संरक्षण वाला है। यहाँ कई बार टर्मिनोलॉजी में थोड़ा बहुत बदलाव कर देते हैं वो। कंजर्वेशन, माइनर और पास्चर लैंड, ये चारों शब्द याद रखना और ये देखना कि ये उनके फंक्शन कार्य के आधार पर अपनी जो पहली पॉलिसी आई थी अठारह सौ चौरानवे की, उसमें इन्हें बांट दिया गया। इन्हीं को इनने क्लास के नाम से भी, ये class one, class two, class three, class four, ऐसे इन्होंने यहाँ लिख रखा है आपके नोट्स में। इतने में आपको जानने की ज़रूरत नहीं। वो पहले वाले क्या है प्रिजर्वेशन के कहाँ पर होंगे, वो हिली रीजन में, तो इसी काम पर situated on hill slope. Commercial second वाले थे, तो ये कहाँ होगी जहाँ अच्छा उत्पादन है, जैसे कि फुटहिल है, जहाँ पर वैल्यूएबल टिम्बर स्पीसीज ग्रो करती है। इन्फीरियर क्वालिटी के मिनी घटिया क्वालिटी के जो टिम्बर प्रोड्यूस वो तीसरे में होंगे। ये बिल्कुल पास्चर या ग्रेजिंग लैंड, ग्रास लैंड है, घास के मैदान या पास्चर मतलब वही सेम है। इसी को रेंज लैंड, रेंज टर्म भी यूज किया जाता है, तो वो भी यूज किया जाता है इनके लिए। वो क्लास फोर्थ है। इस टाइप से क्लास वन टू थ्री फोर में इन्हें बांट दिया। इस पॉलिसी में और भी बहुत सारी बातें की गई हैं। परमानेंट कल्टीवेशन, मैक्सिमम अर्बन, इस पॉलिसी में दुनिया भर की बात की गई है। जैसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन में बोला गया ये सामाजिक बुराई है, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना, लेकिन शिफ्टिंग कल्टीवेशन को रोकने के लिए इन्होंने कुछ नहीं किया। क्यों भाई? पहले से सरदर्द है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई, इसे और रोक दो, जनजातियों से और दुश्मनी लेंगे और दिमाग खराब। और वैसे भी ये जंगल कौन से बचाने के लिए थे, ये तो खुद लूट रहे थे ना, तो यहाँ संरक्षण का काम नहीं था उनका, वो संरक्षण के नाम पे उन वो सब कुछ करते थे। वैसा है, इसमें और भी दुनिया भर की चीज़ें आएंगी। इनने देखो पॉलिसी लेके आए थे क्योंकि वो इशू आ रहे थे, लेकिन पॉलिसी में इनने सीधे सीधे बोला कि इस पॉलिसी का सीधा मतलब है हमें ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू मिले, हमारे संरक्षण हम तब तक करेंगे जब तक हमारे रेवेन्यू पे दिक्कत नहीं है। रेवेन्यू पे दिक्कत आई हम वहीं पे संरक्षण का काम कम कर देते हैं। तो रेवेन्यू हमेशा बना रहा है इनका।
ठीक है, अब मुद्दा आता है इस नीति में समस्याएं क्या थी। आप इस नीति की पॉलिसी को ऐसे समझ लो कि जब 1894 में ये पॉलिसी आई, छः साल उधर, पचास साल इधर, बावन में अपनी नई पॉलिसी आई, मतलब चौवन पचपन साल में वही पॉलिसी अपनी चलती रही। तो आपसे दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि जो देश के आज़ाद होने के बाद उन्नीस सौ बावन में जो पॉलिसी आई, उसके आने के क्या उद्देश्य थे, क्यों ले आनी पड़ी? ले आनी इसलिए पड़ी क्योंकि उसकी पुरानी पॉलिसी में कुछ कमियां थीं। अब वो कमियां क्या थीं, तो इसकी जो समस्याएं हैं वो इसकी ज़रूरत है। ऐसे दोनों के काम हो जाते हैं। समस्याएं क्या थीं? पहली बात, ये जो नीति आई थी ये ब्रिटिश लेके आए थे अपने इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए। यहाँ जंगल बचाने का कोई उद्देश्य ही नहीं था, केवल एक टाइप से वो समस्या थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, कोई कोई रिपोर्ट आई है तो कुछ ना कुछ आपको काम चलाऊ काम करना होता है, इसलिए ये पॉलिसी लेके आए, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन का इनके लिए कोई मतलब नहीं है। पचास साठ साल में देश में बहुत कुछ बदलाव हो गए। आपने पढ़ा होगा इतिहास में 1905 के बाद नेशनलिज्म हावी हुआ। हम लोगों ने बहुत सारी नई नई फैक्ट्रियाँ, इंडस्ट्री लगाई इंडियंस की, हमारी देश की खुद की ज़रूरतें बढ़ी, हम लोगों ने फैक्ट्री लगाना शुरू किया। अब अपने यहाँ मान लो कोई पेंसिल बना रहा है, उसके लिए लकड़ी चाहिए, कहाँ से आएगी? जूनिपर्स की लकड़ी लगती है, वो नहीं है। तो हमें अपने देश की जो संसाधन है उनकी ज़रूरत है, फैक्ट्रियों की ज़रूरत है। वाइल्ड लाइफ का अब मुद्दा आएगा अपने लिए, जीव वन्य जीवों का भी तो संरक्षण करना है, इसमें कोई मुद्दा ही नहीं है। तो एक तो अपनी ज़रूरतें बदल गई, पुरानी नीति ब्रिटिश के हिसाब से, अब अपनी पॉलिसी अपने हिसाब से करनी है। जन अब आपका देश आज़ाद हो गया तो अब आपको इस हिसाब से पॉलिसी बनानी है कि जो जंगल मीन्स वनवासी है उनका भी भला हो सके। देश की जो डिफेंस है, क्योंकि हमें स्टार्टिंग में लड़ाई लड़नी पड़ी, देश की जो डिफेंस की ज़रूरत है उनकी सप्लाई की जा सके, अदर ज़रूरत है। तो इस टाइप से बहुत सारी चीज़ें अपनी हर एरिया में बदली। तो हमें और एक और मेन मुद्दा है, हमारी समस्या थी खाने की, भुखमरी की। हमारे पास उतना खाना नहीं था जितनी बड़ी अपने पास जनसंख्या, तो हमें खाने का भी प्रोडक्शन बढ़ाना है। तो इस प्रकार से अपनी नई पॉलिसी आती है उन्नीस सौ बावन की। इस बात को ध्यान रखो, यहाँ पर ब्रिटिश के कॉमर्शियल इंटरेस्ट थे। अब जब अपनी बावन की पॉलिसी आएगी तो उसमें क्या रहेगा, अपने पास दो ऑप्शन है। अभी जानवर बचाने का काम अपन शुरू कर चुके हैं, लेकिन एक लेवल से ज़्यादा नहीं, क्योंकि अपने पास दो समस्याएं हैं। वो है देश में भुखमरी की, और रोजगार की। तो अभी जो पॉलिसी आएगी उसका पर्पज रहेगा एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए। तो फॉरेस्ट पे काम करेंगे अपन, लेकिन एक लेवल तक। अभी फॉरेस्ट पे प्रोडक्शन वाला, टिम्बर के प्रोडक्शन वाला पर्पज जो है वो हावी होगा, संरक्षण प्रोटेक्शन वाला जो इशू रहेगा वो कम रहेगा। और जब लास्ट पॉलिसी आएगी तब हम प्रोडक्शन ख़त्म ही कर देंगे, टोटल प्रोटेक्शन पे ध्यान देंगे। अब इस पॉलिसी पे कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, नेशनल Forestry पॉलिसी जो अपनी अठारह सौ चौरानवे की है वो first time forest policy statement of India based on the report of, जो आपकी फर्स्ट नेशनल Forestry पॉलिसी है वो किसकी रिपोर्ट के आधार पर बनाई गई थी? तो वो है जे ए वॉल्कर। देखो यहाँ पर एक एक दो दो एग्जाम के नाम हम लोग दे देते हैं। अब मान लो 25 एग्जाम के मैं यहाँ लिख दूँ तो आपके लिए कोई सेंस जाता नहीं है, तो बेहतर है दो चार एग्जाम के नाम लिखे हैं जो रिसेंट में पेपर हुए हैं, उससे आपका काम हो जाता है। तो ये ध्यान रखो, पहली रिपोर्ट किसके, पहली Forestry पॉलिसी किसकी रिपोर्ट के आधार पर बनी? वॉल्कर के, जे ई वॉल्कर। अब फिर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि वॉल्कर को कब अपॉइंट किया गया? 1890 में, ठीक है। रिपोर्ट का नाम क्या था? इम्प्रूवमेंट इन इंडियन एग्रीकल्चर, भारतीय कृषि में सुधार, ये उनका रिपोर्ट का नाम था। फिर आपसे पूछा जाता है कि जो फर्स्ट Forestry पॉलिसी है वो कब फ्रेम की गई। देखो यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन आते हैं लेकिन वो छोटे-छोटे टर्म से बदल के 25 टाइप के क्वेश्चन बना लेते हैं। अब मैं एक ही टाइप के क्वेश्चन आपको 25 बार कर रहा हूँ, बोर हो जाओगे। एक बार पूछा कि फर्स्ट जो Forestry पॉलिसी है वो कब फ्रेम की गई, फ्रेम मतलब उसका कब वो रूपरेखा उसकी बनाई गई। कई बार पूछा कि हमने उसे कब अडॉप्ट किया, कब उसे लागू किया, कब इनेक्ट की गई, मतलब कब लागू किया गया, कब उसे लोगों के सामने लेके आए। ऐसे वो दुनिया भर के नाम होंगे। टेक्निकली बोला जाए तो आपको ये समझ में आ गया होगा, कोई भी नीति बनाने का मतलब ये नहीं है कि आपने बिल्कुल अभी कमांड दी आधे घंटे में आ गई, टाइम लगेगा। ये 93 में रिपोर्ट दी तो कम से कम पॉलिसी बनाने में एक साल तो लगा होगा, तब ये 94 में लेके आए। तो अगर ये पूछा जाए कि इसका फ्रेम कब किया गया, तो बेसिकली तो हम लोग मान सकते हैं कि अठारह सौ, ये अठारह सौ तिरानवे में ये फ्रेम की गई होगी। लेकिन ये इतनी टेक्निकलिटी आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी स्पेसिफिक किसी कानून में विशेष तौर पे होगा तो वो बता दिया जाता, अदरवाइज आप सीधा लो, चाहे वो कुछ भी पूछ ले कि कब फ्रेम हुआ, कब अडॉप्ट पे हुआ, इनेक्टेड हुआ, इनंशिएट हुआ, कब अप्लाई हुआ, कब ये ब्रिटिश सौंप के गए, कुछ भी बोल दें, सीधी तारीख पकड़ो अपनी अठारह सौ चौरानवे और जय बाबा की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, first national forest policy in India enacted. वही ये आपसे इनएक्टेड बोलते रहेंगे। देखो यहाँ पर फर्स्ट नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी, तो जब फर्स्ट नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी वही रहेगी, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी ही है ये, और ये फर्स्ट है। सेकंड कब आई आपकी 1952 में, तीसरी आई 88 में। क्वेश्चन है, according to forest policy 1988 the government on forest were classify based on. इस पॉलिसी के आधार पे जो सरकार के पास जो जंगल हुआ करते थे उन्हें किस आधार पर बांटा गया? सीधी सी बात है, उनके प्राइमरी जो फंक्शन थे उसके आधार पर बांटा गया। फंक्शन कौन से? कि भाई इनका ये वो है जो फॉरेस्ट का काम है प्रिजर्व करना, संरक्षण का काम है, जिससे वो इकोसिस्टम बचा रहा है। ये वो फॉरेस्ट है जिसका काम है टिम्बर का प्रोडक्शन करना। ये है पास्चर लैंड। आपको क्या बताया था? पीसी, प्रोडक्शन, कॉमर्शियल, माइनर और पास्चर लैंड, पीसी एमपी, ये ध्यान रखना है। अब यहाँ क्वेश्चन आया है, अठारह सौ चौरानवे की जो फॉरेस्ट पॉलिसी है उसने वनों को निम्न प्रकार से बांटा है। अब भाई वो कौन सा है ले लो। यहाँ पर है प्रिजर्वेशन, कॉमर्शियल, माइनर और पास्चर लैंड। प्रिजर्वेशन यहाँ पर देखो ये कर दिया मेजर, मेजर नहीं था माइनर था। प्रिजर्वेशन कॉमर्शियल मैंग्रोव्स नहीं, प्रिजर्वेशन टीक नहीं, अपना है ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा इसमें इतनी है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन की ज़रूरत नहीं है आपको, जो है एमसीक्यू दिए जाएंगे, बकाया की क्वेश्चन वहाँ है, नहीं तो पता पड़ेगा कि ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि थ्योरी लटक जाती है। अब अपनी आती है दूसरी पॉलिसी। देश आज़ाद हुआ, उसके बाद 52 में ये 12 मई को आई, ये डेट याद रख लेना, 12 मई को अपनी सेकेंड फॉरेस्ट पॉलिसी आई। अब इस पॉलिसी के आने की ज़रूरतें क्या हैं? ज़रूरतें आपको बेसिक समझ में आ गया कि क्या है। उसके बाद एक तो हमारी फूड फूड और फ्यूल वुड, इसकी डिमांड, जनसंख्या भयंकर तरीके से बढ़ी तो ज़रूरतें बढ़ गईं, प्राइवेट फैक्ट्रियां आ गईं, पॉलिसी थी, अब वाइल्ड लाइफ वाले एंगल जोड़ने हैं, रोज़गार, खाने की समस्या, ये सारी चीज़ें अब जुड़ जाती हैं। एक बेसिक समझ लो, हर चीज़ आए आपको वो देखने की ज़रूरत नहीं है। अब उसके लिए ये अपनी पॉलिसी लेके आए। अब यहाँ पॉलिसी में बदलाव होंगे, अब अपने देश की ज़रूरतें होंगी। इन्होंने पॉलिसी में सबसे पहले ये बोला कि हम पॉलिसी किस लिए बना रहे हैं। तो इन्होंने अपनी पहले सबसे पहले अपनी छह बेसिक जो आधारभूत ज़रूरतें हैं उनको सुनिश्चित किया। तो इन्होंने identify six permanent need of nation. उन्होंने बोला देखो देश की हमारी छह आधारभूत ज़रूरतें हैं, पहली ज़रूरत क्या है, हमें एक इस टाइप के बैलेंस कम्प्लीमेंट्री सिस्टम की ज़रूरत है जो फॉरेस्ट लैंड को सही तरीके से उपयोग भी करे और उसे बर्बाद भी ना करे, क्योंकि बर्बाद करने का मतलब वही भुखमरी अकाल वाली समस्याएँ खड़ी हो जाएंगी। तो बैलेंस यूज करना, ब्रिटिश की तरह नहीं कि जहाँ उनका थोड़ा इम्बैलेंस था, नाम चल रहा था कंजर्वेशन का, लेकिन पूरा एक्सप्लॉयटेशन था। अब हम देख रहे हैं कि थोड़ा बैलेंस की ज़रूरत है, ब्रिटिश के जैसा नहीं। दूसरा, देश में जो डेनुडेशन है, मतलब मृदा अपरदन, वो बहुत हो गया। देखो यहाँ समस्या है खाने की, खाने को नहीं है, हमें खेतीबाड़ी का प्रोडक्शन बढ़ाना है। तो जो खेत हैं उनमें प्रोडक्शन बढ़ाना है, लेकिन जो खेत बर्बाद हो रहा है उन्हें भी तो रोकना है। तो यहाँ पर डेनुडेशन जो है उसको चेक करना है, कहाँ पर है। जैसे पहाड़ी के एरिया है उन पे बहुत सारा अपरदन हो रहा है, उसे रोकना है, राजस्थान वाले। तो ऐसे में डेनुडेशन की जो समस्या है अपरदन की, उसे रोकना। तो आप इस पिक्चर को याद रखोगे, डेनुडेशन मतलब अपरदन की है। तीसरा इशू, इनका एक बेसिक ये था कि एक काम करते हैं, खेती बाड़ी का उत्पादन कैसे बढ़ाया जाए। आपके पास क्या है, ये आप आजकल फर्टिलाइज़र डालते हो, उस टाइम पे अपने पास पैसे ही नहीं था, डालोगे क्या? तो उसका एक तरीका ये निकाला गया कि हमारे पास जानवर बहुत है, लेकिन जानवर जो गोबर देते हैं, लोग क्या करते हैं, उस गोबर को कंडे बना करके जलाते हैं एज ए फ्यूल वुड, वो जलाने के काम आते हैं जिससे खाना पकता है। तो हमें अगर खेती का उत्पादन बढ़ाना है तो हमें एक खाद की ज़रूरत है। तो हमारा पर्पज है कि ये जो कंडे बना रहा है ये ना हो, इस खाद को यूज करा जाए खेत में, जिससे लोग क्या करें, उत्पादन बढ़ा पाएँ खाने का। अब अगर ये करोगे तो फिर यहाँ लोग जलाएंगे क्या चूल्हे में, खाना कैसे पकाएंगे? उसके लिए हमें क्या लगाने पड़ेंगे, पेड़। तो स्टेबलाइजिंग ट्री लैंड, हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएंगे, ज़्यादा पेड़ लगाएंगे, ये पेड़ लगेंगे, बड़े होंगे और इससे लोग काट करके अपने घर चलाएंगे। इसीलिए इसी टाइम पे 1950 में, हालांकि ये 50 में शुरू हो गया था वन महोत्सव। वन महोत्सव ये पूछा जाता है कि वन महोत्सव कब शुरू हुआ, क्या मुंशी ने स्टार्ट किया, उस टाइम के एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे, आगे चीज़ आएंगी। तो अब मुंशी हैं तो जैसे ही देश आज़ाद हुआ वो पॉलिसी ऐसी भी नहीं कि दो दिन में बन जाती है, टाइम लगता है। इन्हें पहले से पता था क्योंकि इन्हीं के अंडर बन रही थी वो, तो इन्हें वन महोत्सव उसी टाइम पे शुरू कर दिया था, पॉलिसी दो साल बाद आई। तो पेड़ों का प्रमोशन कर दो, तो पेड़ लगाओ, डेनुडेशन, बैलेंस और कम्प्लीमेंट्री यूज। नेक्स्ट मुद्दा था वही कि ये जो है cattle dung for manure to increase food production.
पेड़ उधर बढ़ा रहे थे किस लिए, जिससे कि ये गोबर खाद है उसको हम यूज कर सकें एज ए खाद, जिससे खाने का उत्पादन बढ़ाया जा सके। अब इसके अलावा हमें जानवरों का भी याद रखना है और ये भी देखना है कि जंगलों से सस्टेनेबल तरीके से टिम्बर की सप्लाई होती रहे, जिससे जो अपनी फैक्ट्रियां हैं, रोज़गार भी करना है, डिफेंस की ज़रूरत है, लोगों की भी ज़रूरत है, शहर है उनकी ज़रूरत है, वो पूर्ति हो। और लास्ट रेवेन्यू, ये भी तो मिलना चाहिए भाई, कुल भी हो, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के भी लोगों को सैलरी देनी पड़ेगी। तो इस प्रकार से हम लोगों ने छह आधारभूत अपनी ज़रूरतें डिसाइड कर ली। इन ज़रूरतों के आधार पे पहले आपकी ज़रूरतें हो गई, तो अब अपने जो जंगल हैं उन्हें हम चार हिस्सों में बांटेंगे। कितने? चार हिस्सों में। लेकिन अब अपने जो बांटने का तरीका है वो बदलेगा और नाम बदल जाएंगे। जैसे पुराने में क्या था, प्रिजर्वेशन कॉमर्शियल, ठीक है, एम माइनर और पाश्चर, तो पीसीएमपी था। यहाँ पर क्या होगा, इन्होंने बोला कि देखो सबसे पहले हमें फॉरेस्ट का एक वो एरिया रखना है जिसका काम है प्रोटेक्शन का, जो संरक्षण का काम करे। वहाँ पर टर्म था प्रिजर्वेशन, यहाँ पर टर्म इनने यूज किया प्रोटेक्शन, ठीक है। वहाँ पर दूसरा फॉरेस्ट था कॉमर्शियल, लेकिन कॉमर्शियल का बेसिक उद्देश्य था इंडस्ट्री वगैरह के लिए। यहाँ पर अपन ने उसका नाम किया, हमें लगा कि देखो इंडस्ट्री तो चलो ठीक है, हम लोग पेड़ लगा के कर लेंगे, लेकिन देश की ज़रूरतों के हिसाब से तो अब क्यों, क्योंकि देश की ज़रूरतें ही हैं, नाम लगभग वही है, सिमिलर टाइप के हैं, तो अब हमने उसका नाम रख दिया है नेशनल फॉरेस्ट। प्रिजर्वेशन की जगह प्रोटेक्शन फॉरेस्ट, दूसरे का कॉमर्शियल की जगह नेशनल फॉरेस्ट। तीसरा था माइनर फॉरेस्ट, मतलब जहाँ पर मेनली मोटा टिम्बर जो है वो ना निकाल के जो गम है, रेजिन है, फाइबर है, पत्ते हैं, तेंदू पत्ता है, इस टाइप की चीज़ें जो निकालते हैं इन्हें बोलते हैं माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, ये निकाले जाते हैं। अब ये गांव के आसपास ही निकालते हैं, तो इसलिए इन्होंने नाम रख दिया इसका विलेज फॉरेस्ट। और लास्ट में रखा है ट्री लैंड। क्या है? ट्री लैंड, ध्यान रखो ये, ये कंफ्यूजन मार जाता है। तो इस प्रकार से पहले जो जंगल के चार प्रकार थे ब्रिटिश के, वैसे ही चार रहे, बस इनके नाम में थोड़े से बदलाव हुए हैं। वहाँ पर था प्रिजर्वेशन, पहला क्लास वन प्रिजर्वेशन, यहाँ हो गया प्रोटेक्शन। वहाँ था कॉमर्शियल, यहाँ पर हो गया नेशनल। वहाँ पर था माइनर, तो यहाँ पर हो गया विलेज फॉरेस्ट। अब वहाँ पर पास्चर ग्रासलैंड था, यहाँ पर ग्रासलैंड बचना ही नहीं है, क्योंकि जो भी ग्रासलैंड है उसमें खेती करवानी है, तो यहाँ पर एक ट्री लैंड के नाम से है। ऐसे चार टाइप से फॉरेस्ट को फिर क्लासीफाई किया गया, ये ध्यान रखना। खासकर ट्री लैंड कंफ्यूजन मारता है, इसलिए मैं यहाँ बड़ी पत्ती यहाँ बड़ा पिक्चर दे दिया है।
इसके अलावा इस पॉलिसी ने और भी बहुत पॉलिसी बड़ी है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं इसमें। इस पॉलिसी ने एक टारगेट फिक्स कर दिया। इन्होंने ये बोला कि देश का जो इकोसिस्टम, इकोलॉजी जो बैलेंस है, उसे बनाए रखने के लिए ये ज़रूरी है कि देश के एक तिहाई हिस्से पे वन हो। कितने पे? एक तिहाई, यानी कि कितना हुआ? तैतीस प्रतिशत, थर्टी थ्री प्रतिशत एरिया यहाँ रखो। देश का जो इकोलॉजिकल बैलेंस है, क्लाइमेट वाला बैलेंस है, इसको बनाए रखने के लिए हमें ये ज़रूरी है कि देश का एक तिहाई हिस्सा वनों के अंदर कवर हो। तो इसने पहली बात ये टारगेट फिक्स कर दिया तैंतीस परसेंट का। ये पहली पॉलिसी है जिसने टारगेट किया है। दूसरा, इन्होंने ये बोला कि चलो ये तो ठीक है, लेकिन जो पहाड़ी एरिया है उनमें क्या किया जाए। अगर हम वहाँ पर भी ये तैंतीस कर देंगे तो पहाड़ियाँ तो बर्बाद हो जाएंगी, क्योंकि वहाँ रन ऑफ तेज होता है, एरोजन हो जाएगा। तो इन्होंने बोला कि ये जो पहाड़ी एरिया है, जैसे कि उत्तराखंड है, हिमाचल है, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट है, इनके लिए इनके जो टोटल भौगोलिक क्षेत्र है उसका साठ प्रतिशत एरिया वनों के अंदर कवर हो, यानी कि आच्छादित होना चाहिए। तो ऐसे इस पॉलिसी में दो टारगेट दिए गए, तैंतीस परसेंट का और साठ परसेंट का। अब थोड़ा ध्यान देने वाली है, जो लास्ट पॉलिसी आएगी उसमें ये तो यही रहेगा, लेकिन इसे साठ की जगह उसे छियासठ परसेंट कर दिया जाएगा, यानी कि दो तिहाई कर दिया जाएगा आगे जाके, अभी नहीं, इस पॉलिसी में साठ ही परसेंट है। फिर मुद्दा आता है कि इस पॉलिसी की कमियां क्या थी। सीधी सी बात है, जब ये पॉलिसी आई, अब यहाँ दिक्कत क्या आता है कि आपको जनरल Forestry सिल्वीकल्चर वगैरह नहीं पढ़ाया गया है, तो यहाँ थोड़ी चीज़ें समझने में दिक्कत देती हैं। होता यह है कि fifty two has been tremendous, ये पॉलिसी आई, जब पॉलिसी आ रही थी, आपने इतिहास में पढ़ा होगा अपना 1935 का कानून, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उस कानून में क्या किया गया, उस कानून तक जो वन है, वाइल्ड लाइफ है, ये सेंटर के पास हुआ करता था। उस टाइम पे क्या किया, पैंतीस में इन्हें बना दिया स्टेट सब्जेक्ट, स्टेटों को ट्रांसफ़र कर दिया गया। इसका रिजल्ट ये हुआ कि स्टेटों के पास था, सभी स्टेट अपनी मर्जी से चल रहा है। तो यहाँ एक तो कोई यूनिफॉर्मिटी जैसी चीज़ बची नहीं। दूसरा क्या है कि बहुत सारी जो 52 की जो पॉलिसी आई उसके बाद अभी स्टेट के पास है Forestry, तो पॉलिसी भले ही आ गए, स्टेट मान नहीं रहे हैं। दूसरी दिक्कतें आई 52 से लेकर के अट्ठासी की जो पॉलिसी आई है, इस दौरान बहुत सारी चीज़ें बदली। कम्युनिस्ट मूवमेंट, गरीबों के नाम पे जो कम्युनिस्ट के मूवमेंट शुरू हुए वो है, कहीं भी आग लगाना, 1970 में बहुत सारे दंगे वगैरह हुए, वो शुरू हुए। यानी कि उनने चीज़ों ने फोकस किया गवर्नमेंट को कि जो गरीब तबका है उसको भी एक लेवल तक का स्टैंडर्ड हमें प्रोवाइड करवाना पड़ेगा। तो गरीबों हटाओ, ये सारी चीज़ें वहाँ चली। कहने का मतलब यहाँ कम्युनिस्ट मूवमेंट ने फैक्ट्रियों में, कारखानों में ऑर्गेनाइजेशन किया, लोगों को, ट्राइबल को किया, जनजाति नीचे कास्ट लेवल पे ऑर्गेनाइज किया। तो इस टाइप के मूवमेंट शुरू हुए। तो हम लोग फोर्स हुए कि इनके डेवलपमेंट एक प्रॉपर तरीके से हो। देश की आज़ादी के बाद बहुत सारी नई टाइप की फैक्ट्रियाँ आई, उनकी भी तो ज़रूरतें बदली। इसके अलावा अब क्या होगा कि बीच में क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग जैसे इशू आ जाएंगे। स्टॉकहोम कन्वेंशन हो गया, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हो गया, ये सारी चीज़ें आ गई। फॉरेस्ट स्टेट सब्जेक्ट था तो स्टेटों ने बीच में ऐसे भयंकर भयंकर चीज़ें चलाई कि भाई एक काम करते हैं, वनों को, जैसे यूपी का था शिवालिक है, बोला एक काम करते हैं, इस पूरे पहाड़ी को साफ कर देते हैं और इस पर संतरे की खेती करेंगे, सबका भला हो जाएगा, लोगों को बेरोजगार मिल रोजगार मिलेगा। इस टाइप के प्रोजेक्ट चल रहे थे। इवन उस टाइम पे इंदिरा गांधी को तो ये लगने लगा कि अगर कुछ टाइम और रुक गए तो शायद ही जो तैंतीस तो छोड़ दिए, देश में पाँच परसेंट भी जंगल ना छोड़े ये स्टेट वाले, क्योंकि ये इंदिरा गांधी के लेटर फेज वाला पीरियड वो था जहाँ पहले स्टार्टिंग में कांग्रेस पूरे में डोमिनेंट थी, तो इन्हें कोई दिक्कत नहीं होती थी, सेंटर पे जो भी पॉलिसी बनती थी बाय डिफॉल्ट स्टेट उसे अडॉप्ट कर लेते थे। अब क्या हो रहा है, स्टेटों पे लोकल गवर्नमेंट आ गई जो कि अक्सर अपोजिशन की थी, तो वहाँ पर ये जो भी लेके आ रहा है ये अडॉप्ट नहीं कर रहा है, तो डिफॉरेस्टेशन का संकट खड़ा हो गया। तो यहाँ पर अपना एक फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट भी आ जाएगा। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें यहाँ आ जाती हैं, इसकी वजह से अपन को नई पॉलिसी की ज़रूरत पड़ी। ठीक है, ये फ्रूट बेल्ट वाले ऐसे प्रोजेक्ट चलने रहे थे। फिर यहाँ पर वही है, दुनिया भर की मैं बेसिक चीज़ें बता दी हैं, उतने में आपका काम हो जाएगा। अब इस पॉलिसी से रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला है, national forest policy of independent India was formulated. मैंने आपसे वही बोला, फॉर्मुलेटेड कब बनी, कब बनाई गई, कब से काम हुआ, ये चीज़ें खाली पीली के टर्म हैं। जो क्वेश्चन बना रहे होते हैं उन्हें खुद समझ में नहीं आता कि वो पूछ क्या रहा है, तो आपसे वो कुछ भी पूछें, कब ये फॉर्मुलेट की गई, कब ये इनंशिएट की गई। कई बार मैं परेशान हो जाता हूँ तो ब्रैकेट में आपको come into effect, come into force, कब इनएक्ट इफेक्ट, ऐसी लंबी चौड़ी वो फेंकते रहते हैं। कुल मिला के अपना यह है first forest policy of independent India, देश की आज़ादी के बाद की पहली पॉलिसी है। तो कब आई? 52 में। यहाँ national forest policy of independent India was फॉर्मुलेटेड, ये नहीं बोला फर्स्ट सेकंड, लेकिन आज़ाद भारत की फॉरेस्ट पॉलिसी कब आई, तो दो आई हैं। अब यहाँ पर 52 है, अब 88 इसमें ऑप्शन में है ही नहीं, तो कोई कंपटीशन ही नहीं है, 52 आपकी हो जाएगी। Next question, forest area required to maintain ecological balance is. इस टाइप के क्वेश्चन में क्या कई बार आपसे पूछेंगे किस पॉलिसी में यह बोला गया है कि देश के 33% एरिया में जंगल होना चाहिए, पॉलिसी बताओ। अठारह सौ बावन, अठारह सौ बावन की पॉलिसी में 33% या एक तिहाई हिस्सा बोला गया किसके लिए, इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए। तो ये टर्म घुमाएँगे, आपको याद क्या रखना, एक है इकोलॉजिकल बैलेंस, दूसरा है 33%, तीसरा है पॉलिसी। तो दो चीज़ें दे करके कोई तीसरी चीज़ है कुछ ना कुछ ये पूछते रहेंगे। How much land area of total geographical area should be covered by forest. Total area का कितना एरिया है जो हमें जंगलों के अंदर कवर होना चाहिए। अब होना चाहिए मतलब यहाँ जब वो बोल रहा है इतना होना चाहिए तो ये अपनी आपकी मर्जी से नहीं है, ये किसकी मर्जी से पूछ रहे हैं कि देश को क्या लग रहा है, क्या कितना होना चाहिए। अब आप अपने घर से बोलो भाई हमारे हिसाब से तो अस्सी परसेंट होना चाहिए, तो वो नहीं चलेगा। गवर्नमेंट क्या सोच रही, पॉलिसी क्या सोच रही है, उस हिसाब से अपना तैंतीस परसेंट है। ठीक है, ये अभी रिसेंट की एग्जाम है। In which forest policy it was laid out that India's forest cover should be thirty three percent. किस पॉलिसी में यह बोला गया है कि देश के जो है उसका एक तिहाई हिस्सा 33% जो है वो इसके अंदर होना चाहिए। ठीक है, अब देखो यहाँ पर दिक्कत क्या है, दोनों ही पॉलिसी है, 52 की भी पॉलिसी है और 88 की पॉलिसी है, दोनों ही इस बात को बोलती है। तो अब जब दोनों ऑप्शन में है तो अपने पास उत्तर यही बनता है कि अपन पहली वाली जो है उसे लगा देंगे। For maintain ecological balance in India minimum area under forest in hills, hills में कितना चाहिए? देखो हिल्स में आपके पास दो ऑप्शन है, एक है साठ परसेंट, एक है छियासठ परसेंट। ये, ये जो छियासठ परसेंट है ये है अपनी उन्नीस सौ अट्ठासी की पॉलिसी का, ये है बयानवे की पॉलिसी का। अब जब नई पॉलिसी आ गई तो ये पॉलिसी हो गई अपनी ख़त्म। अब यहाँ क्वेश्चन में क्या है, पूरा ट्रिकी टाइप का क्वेश्चन है। इनने बोला देश में इकोलॉजिकल मेंटेन बनाने रखने के लिए हमें पहाड़ों में टोटल कितना चाहिए। आपके पास ये बोल सकते हो भाई पॉलिसी में तुमने पचास साल हज़ार साल पहले क्या पॉलिसी थी, हमें क्या लेना देना। करंट पॉलिसी ये बोलती है कि छियासठ परसेंट होना चाहिए। इसमें आंसर नहीं है तो आपका एक आंसर बनता है नन ऑफ दीज, ये भी करेक्ट है।
दूसरा आप ऐसे भी बोल सकते हो कोई बात नहीं, अभी की नहीं है तो पुरानी तो साठ बोलती है और साठ यहाँ लिखा है तो आप जा सकते हो। तो यहाँ पर इस टाइप से उसके दोनों ऑप्शन बन सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर नन ऑफ दीज प्रेफर ज़्यादा करूँगा, क्योंकि करंट पॉलिसी है, पुरानी में क्या बोला गया था हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नई क्या बोल रही है उसके हिसाब से हमें चलना पड़ेगा। और इसमें ये नई पुरानी की कोई बात नहीं की गई है, तो ये भी थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकता है। तो आप लोग अपने हिसाब से सोच लो क्या लगाना चाहिए, मैं इसके साथ जाऊंगा, लेकिन आप दोनों में से कोई भी लगा सकते हो। जनरली ऐसे कन्फ्यूजन वाले क्वेश्चन इन्हें डालते नहीं हैं। ये फिफ्टी टू की पॉलिसी आती है, यहाँ पर कुछ और चीज़ें हैं जो बताना छूट गया। जब पॉलिसी आती है सब कुछ अच्छा लगता है। अब आता है नेहरू जी ख़त्म हो जाते हैं, अपने लाल बहादुर शास्त्री जी आ जाते हैं। उस टाइम पे सबसे बड़ी समस्या थी खाने की, तो इन्होंने जय जवान जय किसान का नारा दिया और खाने के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए कब उन्नीस सौ पैंसठ में हरित क्रांति की शुरुआत की। अब हरित क्रांति में उस टाइम पे एक जैसे एग्रीकल्चर रिसर्च के लिए एक बॉडी है अपने यहाँ आई सी ए आर, तो आई सी ए आर के फ्रेमवर्क के अंडर उस टाइम पे अपने एक साइंटिस्ट थे एम एम एस स्वामीनाथन, तो उनके तत्वाधान में उन्हीं के अंतर्गत ये हरित क्रांति का श्री गणेश हुआ। तो इसलिए स्वामीनाथन को अपन देश में हरित क्रांति का पितामह मानते हैं। तो ये ग्रीन रिवॉल्यूशन शुरू हुआ। अब इसमें होता क्या है, समस्या खाने की थी, शुरुआत होता है तो इनका विचार ये था कि अगले दस साल बाद, क्योंकि हरित क्रांति जब शुरू की गई तो इसमें बहुत सारी चीज़ें की गई, जैसे प्रोडक्शन बढ़ाना है तो हमें खेत है उनको भी देखना है, तो हम लोगों ने क्या करना शुरू किया कि यूरिया डीएपी ऐसी चीज़ें खाद पटकना शुरू किया जिससे खेत की उत्पादक क्षमता बढ़े। दूसरा जो फसल है उसको बढ़ाने के लिए हम लोगों ने हाई यील्ड वैरायटी का बनाना शुरू किया, सरबती सोना लरमा रोजा वो वैरायटी बनाई। तीसरा जो खाने का उत्पादन हो वो सारी जगह डिस्ट्रीब्यूशन हो, उसके लिए food corporation of India FCI, जो भारतीय खाद्य निगम या विभाग जो भी है उसका संगठन किया गया। तो उसी टाइम पे सीड एक्ट आए जिससे ये नई नई वैरायटी बने। तो ऐसा बहुत सारा काम किया गया। इन्होंने का प्लान ये था कि जैसी देश ये हरित क्रांति आई है, लेके आए हैं, इसके दस साल बाद हम एक कमेटी बनाएंगे और ये क्रांति में दस साल में हमने क्या किया उसको एसेस करेंगे जिससे हम इसको सही डायरेक्शन दे पाए, हो सकता है कहीं गड़बड़ हो। बाद में शास्त्री जी ख़त्म हो जाते हैं और सिक्सटी सेवन में क्योंकि क्रांति आती है दो साल हम लोग करते हैं, फिर sixty seven, sixty eight, sixty nine Pakistan के लड़ाई के साथ अपने थोड़े लड़ाई झगड़े वाले आ जाते हैं इशू, और चाइना के वार का पहले ही झेल चुके थे। इस चक्कर में अपनी बहुत कुछ गड़बड़ हो जाती है, वो इतनी ख़राब कंडीशन हो जाती है कि अपन को क्या करना पड़ता है, एनुअल प्लान लेके आने पड़ते हैं, तब अपन वो काम निपटा पाते हैं।
तो इंदिरा गांधी जी क्या करती है, उस टाइम पे कम्युनिस्ट मूवमेंट भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये क्रांति पे दस साल बाद रिपोर्ट बनवानी थी, लेकिन उन्होंने दस साल न करके पाँच ही साल बाद 1970 में एक आयोग का गठन कर दिया, जिसे बोलते हैं राष्ट्रीय कृषि समिति या आयोग या कमेटी। इसे बोला जाता है national commission on agriculture, N C A, N C A. देखो आप लोग कोशिश करिए जहाँ तक संभव हो इंग्लिश में ही टर्मिनोलॉजी याद रख लो, क्योंकि जब इनकी हिंदी की जाती है तो ऐसे खतरनाक शब्द होते हैं कि वो झेलना मुश्किल हो जाता है आपको भी। तो इनकी कॉमन सी चीज़ें उन्हें वहीं पर याद रख। नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर, इसका गठन किया गया 1970 में। फिर बंगाल वार होता है, ये कमेटी क्या है बीच बीच में रिपोर्ट देती रहती है और इसकी जो फाइनल रिपोर्ट है वो आती है 1976। कब? 76 में। जैसे ही ये रिपोर्ट आती है, इंदिरा गांधी जी इस रिपोर्ट को ऐसे तलवार यूज करती है और धड़ाधड़ धड़ाधड़ दुनिया भर के संशोधन करना शुरू कर देती है, क्योंकि इस रिपोर्ट में बहुत कुछ बोला गया। अब होता क्या है कि ये रिपोर्ट प्रॉपर तरीके से अप्लाई हो पाए उससे पहले उनकी सतहत्तर में सरकार गिर जाती है, जनता दल सरकार में आ जाती है। तो तीन साल में जो जनता दल है वो इस रिपोर्ट को फिर कुन्ने में डाल देती है। 1980 में जैसे ही इंदिरा गांधी जी वापस आती है वो यही संशोधन फिर से धड़ाधड़ करना शुरू कर देती हैं। तो ये रिपोर्ट का बहुत ऑब्जेक्टिव है अपने लिए, उद्देश्य है। इस रिपोर्ट में देखो हर चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इस रिपोर्ट में कुछ मेन मेन चीज़ें बात की गई हैं। पहला है, इस रिपोर्ट में यह बोला गया है कि देश में, क्योंकि भले ही एग्रीकल्चर की है लेकिन अभी भी Forestry एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का ही एक डिपार्टमेंट है। तो इस रिपोर्ट में एक तो ये बात की गई है कि जंगलों को बचाने की ज़रूरत है और इसके लिए आपको दो चीज़ें ले आनी पड़ेंगी। पहला, जंगल जो कि अभी तक स्टेट सब्जेक्ट है, सेंटर कुछ कर नहीं पा रहा है, लेकिन अब स्टेटों में अदर गवर्नमेंट हैं, अपोजिशन की गवर्नमेंट है, तो सेंटर कुछ बोले भी वो मानते नहीं है। तो एक काम करने की ज़रूरत है कि ये सब्जेक्ट जो है फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ, इसे वहाँ से उठा के सातवीं अनुसूची यानी कि कंकरेंट लिस्ट, मध्यवर्ती सूची, जिसके ऊपर सेंटर और स्टेट दोनों ही कानून बना सकते हैं, उसे वहाँ से उठा के यहाँ डालो। एक रिकमेंडेशन ये है। और जैसे ही इनकी रिकमेंडेशन आती है, इंदिरा गांधी जी तुरंत उसी टाइम पे बयालीसवां संशोधन करती है। संविधान संशोधन कब का है? 76 का। और उसके अंतर्गत फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को सेवेंथ जो शेड्यूल है, सातवीं अनुसूची है, उसमें डाल देती है। सातवीं अनुसूची कौन सी है? कंकरेंट लिस्ट। संविधान में टोटल कितनी अनुसूचियां हैं? बारह, ये भी पूछा गया है। सातवीं में डाल देती, कब डालती है? बयालीसवें संशोधन द्वारा। ये कब हुआ? 76 में।
दूसरा, उन्होंने ये बोला कि इसको बचाने के लिए सेंट्रल लेवल पे कुछ एक्ट की ज़रूरत है। स्टेट को क्या चल रहा था, देखो पॉलिटिक्स है, स्टेट में कोई नई नई अपोजिशन लीडर की गवर्नमेंट आई है, संसाधन है नहीं, संसाधन का एक सीधा सा सोर्स है जंगल। तो उनमें ये पड़ा था, ये 200 हेक्टेयर का एरिया है, इसको 50 हेक्टेयर में गरीबों को बसा देंगे, 150 हेक्टेयर हम लोग बांट लेंगे, बेच लेंगे, प्रॉपर्टी आएगी, उससे फिर हम लोग पॉलिटिक्स वगैरह ये सारी चीज़ें चलेंगी। तो इन्हें लगने लगा कि ऐसे डाइवर्जन हुआ तो तो ख़त्म, जंगल अगले 5-10 साल में निपटे जाएंगे। तो उनने बोला कि एक ऐसा एक्ट लेके आओ कि इनसे बोल दो तुम्हें जंगल जैसे उपयोग करना है करो, लेकिन जंगल को जंगल के ही उपयोग में करोगे। अगर कोई अन्य जंगल नॉन फॉरेस्ट कोई उपयोग है, जैसे रोड डालना है, हाईवे डालना है, गांव बसाना है, सिटी टाउन बसाना है, कोई प्लांटेशन का प्रोजेक्ट करना, तो ऐसे नॉन फॉरेस्ट के लिए सेंटर की परमिशन ज़रूरी है। इसे 1980 में एक अधिनियम आएगा। तो वो सारी चीज़ें इन्होंने फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट का काम आ गया। ये जंगलों को अगेन क्लासीफाई करते हैं, कंकरेंट लिस्ट वाला काम आ गया। और एक है सोशल Forestry. इन्होंने ये बोला कि जंगलों को बचाने के लिए जंगलों पे जो वजन है उसे कम करने की ज़रूरत है। उसके लिए हमें ज़रूरी है कि लोगों से बोला जाए कि पेड़ लगाओ, पौधे लगाओ, पेड़ लगाओ, पौधे लगाओ। तो इस टाइप से सामाजिक वानिकी यानी कि सोशल Forestry को प्रमोट करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो इस टाइप से इन्होंने कुछ चीज़ें दी। अब पहले हम लोग जंगलों के क्लासिफिकेशन को देख लेते हैं। अपनी पहली पॉलिसी आई थी फॉरेस्ट पॉलिसी अठारह सौ चौरानवे की। इसमें बोला था प्रिजर्वेशन, ये कॉमर्शियल, माइनर और पास्चर लैंड। दूसरी पॉलिसी आई थी, इसमें है प्रोटेक्शन, नेशनल, विलेज और ट्री लैंड। सोशल Forestry है, इसके अंदर जो नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर की रिपोर्ट है, इन्होंने क्या बोला, प्रोटेक्शन, प्रोडक्शन और सोशल। जंगलों को तीन प्रकार से बांटा, प्रोटेक्शन, प्रोडक्शन और सोशल। यानी कि जंगलों को इन्होंने सीधे से बांट दिया। एक जंगल वो जिनका काम संरक्षण के लिए है, दूसरा वो जिसका काम प्रोडक्शन के लिए है। कोई भी प्रोडक्शन लो ख़त्म काम, क्योंकि इनने बोला इतनी तुम बकलोली करते, दिमाग का दही करता है, सीधे काम करो, दो टेबल रखो, प्रोटेक्शन और प्रोडक्शन। तीसरा आम लोगों को लगवा रहा है इसलिए उसे सोशल। तो ऐसे तीन सब डिवीजन कर दिए। अब प्रोडक्शन को फिर ये फर्दर डिवाइड कर देंगे, वो अपने लिए पर्पज है नहीं, आप बस इतना रखोगे ये तीन इनने डिवाइड करें। तो इंडिया की जो फॉरेस्ट है उसको रिक्लासीफाई किसने किया, नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर की रिपोर्ट ने। यहाँ तक काम हो गया। अब इस पर कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर। कई बार ऐसा आ जाता है कि एनसीए है, इसका फुल फॉर्म क्या है, ये भी क्वेश्चन आया है। तो वो क्या है, नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर। ये कब बनाई गई, कब बनाई गई, 70 में।
छिहत्तर में एक रिपोर्ट आई है जिसने बोला है कि इकोलॉजिकल जो कंसिडरेशन है देश का उसे बचाए रखने के लिए जो बयानवे की पॉलिसी है जो बोलती है कि देश का एक तिहाई हिस्से की ज़रूरत है, वो सही बोल रही है, वो हमें होना चाहिए। लेकिन ये रिपोर्ट ये भी बोलती है कि लेकिन पहाड़ी एरिया के लिए जो नए साठ परसेंट की बात की गई है वो ठीक नहीं लग रही है, उसे आप बढ़ा के छियासठ परसेंट कर दो। तो ये रिपोर्ट एक आधार बनती है जो अगली पॉलिसी के लिए आएगा। तो ये रिपोर्ट किसकी थी? नेशनल कमीशन ऑन Forestry नहीं है, नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर है। कई बार हवाबाजी में आगे के पढ़ते हैं और लगा देते हैं तो गलत हो जाता है। Modified functional classification of forest was mention in, जो फॉरेस्ट का जो क्लासिफिकेशन है उसे मॉडिफाइड वाला वो किसने दिया? तो इसका अपना आंसर आ जाएगा नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये अपना आता है 42 नंबर का जो संविधान संशोधन है उससे रिलेटेड है। आपको बेसिक बता दिया कि रिपोर्ट आती है इंदिरा गांधी जी उस रिपोर्ट के आधार पर बयालीसवें नंबर का संविधान संशोधन करती हैं, जिसके अंदर, जिसके तहत अंतर्गत वन और वन्य जीव यानी कि फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को कंकरेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची में डाल देती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है पार्लियामेंट बाय अमेंडमेंट जो हमारी संसद है वो किस संविधान संशोधन द्वारा जो छिहत्तर में ने किया था फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को कंकरेंट लिस्ट की कौन सी शेड्यूल में डाल देते हैं। तो यहाँ पर एक तो शेड्यूल पूछा है कि क्वेश्चन में और संशोधन का नंबर पूछा, तो ये अपना कौन सा है बयालीसवें नंबर का और सेवेंथ शेड्यूल में डाला गया। ठीक है, फिर इनके बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, किसी में वो बयालीसवें पूछेंगे, किसी में सेवेंथ पूछेंगे, ऐसे चलते रहेंगे क्वेश्चन। कुल मिला के वो दो टारगेट कर लो, खत्म। Subject of forest and protection of wild life has been moved from state list to concurrent list. किस संविधान संशोधन द्वारा जो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ है वो राज्य सूची से समवर्ती सूची में मीन्स उधर से इधर ट्रांसफर किए गए, तो वही अपनी फोर्टी टू सेवेंटी सिक्स। आपसे ये भी पूछा जाता है कि संविधान में टोटल कितने शेड्यूल हैं, तो भाई बारह है। ठीक है, अब आता है नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी उन्नीस सौ अट्ठासी, ये आई है अपनी सात दिसंबर को। मुझे लगता है कि यहाँ तक हमें रुक जाना चाहिए अभी अपने, क्योंकि फर्स्ट क्लास रहेगी तो थोड़ा आप लोगों को भी बोरियत हो सकती है। यहाँ पर अपना पॉलिसी के नाम पे दो चीज़ें बचेंगी, एक अपनी ये तीसरी पॉलिसी है और स्टेट आपकी यूपी की जो स्टेट फॉरेस्ट पॉलिसी है वो बचेगी।
तो ये दो चीज़ें अपनी रहेंगी जिन्हें हम लोग कल देखें। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब कर सकते हैं आप चैनल को और दूसरे लोगों को भी कर सकते हैं, जिससे कि एक जो हम हम लोगों का जो एक बेसिक है, मीन्स अगर आप 20-50 लोग ही सब्सक्राइब करते हैं तो रनिंग कॉस्ट नहीं निकलता। हमारा बेसिक प्लान ही वही है कि एटलीस्ट 200 के आसपास हो जाए तो उसमें हम लोग नो प्रॉफिट नो लॉस के बेसिस पर रन कर सकें। और हो सकता है, संभव है, वैसे तो मैं ये मानता हूँ कि आप में से ज़्यादातर लोग ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएशन का लेवल है, तो हिंदी इंग्लिश में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन क्योंकि काफ़ी ऐसे भी हैं जो स्टेट लेवल पे है और जो स्टेट लेवल पे जाते हैं वो ज़्यादातर हिंदी से ज़्यादा है, तो उन्हें इंग्लिश से डर बहुत ज़्यादा हो रखा है। तो वो ऐसा कर सकते हैं कि इसे एक लेवल तक समझें, बकाया का जो बोला जा रहा है उसे आप नोट डाउन कर लें, उससे काफ़ी मदद मिल जाएगी आपकी। और कोशिश करिए कि जो बेसिक शब्द हैं, जैसे नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है 1988 है, 7 दिसंबर, अब इसे आप सीधी अगर इंग्लिश में रट्टा मार सकते हैं, चार पांच बार बार अपने इतनी बार बोलेंगे कि ये चीज़ें सीधी सीधी इंग्लिश में याद हो जाती हैं आपकी, तो उससे क्या है टर्मिनोलॉजी की समस्या खड़ी नहीं होगी। क्योंकि ये जो Forestry वगैरह के जो पेपर बनाए जाते हैं ये है टेक्निकल सब्जेक्ट, इनका हिंदी में कहीं कुछ होता नहीं है। कभी कभार जो आप लोगों ने सुना होगा कि गवर्नमेंट हिंदी को प्रमोट करने के लिए फंड दे देती है, तो कोई ऑथर आया, उसने वो पचास साठ हज़ार जो मिलते हैं उसको पाने के लिए हिंदी में कोई बुक लिख दी, तो पाँच दस पचास कॉपी पब्लिश होती हैं, फंड मिल गया, वो कॉपी कहीं पड़ी रहती है। तो इस टाइप की बुक्स आपके लिए काम की नहीं है, मिलती नहीं है, हम लोगों को खुद नहीं मिल पाती, आप तो छोड़ ही दीजिए उन्हें। तो एक तो इस टाइप की चीज़ें मिल नहीं पाती हैं, दूसरा वो कोर होती हैं सब्जेक्ट की, तो वो अपने कॉम्पिटिटिव जैसे एग्ज़ाम के लिए होती नहीं है। तो ये जब पेपर वेपर बनाए जाते हैं तो डिपार्टमेंट में बैठे सभी वही लोग हैं, तो वो ऐसे शब्द जब हिंदी बनाते हैं इनकी, तो ऐसे शब्द खोज खोज के ले आते हैं कि वो शायद है कभी समझ में नहीं आते हैं। जैसे रोटेशन है, आपको आगे रोटेशन आसानी से याद हो जाएगा, उसका वृद्धि पता नहीं कुछ टाइप के लेके आएंगे, वो शब्द आप पढ़ोगे दिमाग चकरा जाता है। तो ये दिक्कतें रहती हैं उनकी। तो कोशिश करिए बेसिक टर्मिनोलॉजी है वो आप इंग्लिश में ही कर लो, बकाया कि एक कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए जिससे जब क्वेश्चन आप करो तो वो आसान हो जाए अपने के लिए। और दूसरे लोगों को शेयर करिए। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।